नमस्कार दोस्तों मैं जी तेश कोशिक एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पबलिक रियक्शन टीवी पर तो कैसे आप सभी उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे चलिए चलते अपने रिपोर्टर के पास तो अंकित जी बताईए हमारे दर्सकों को आज के मौसम के बारे कल यानी 14 जुलाई 2024 को और फिर देखेंगे कि परसों यानी 15 जुलाई को हरियाना में मौसम कैसा रहेगा तो आएए पहले देखते हैं कि कल हरियाना के कि जीलों में कितनी बारिस होगी लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कि कल हरियाना का तापमान कैसा रहेगा कल दिन के समय जिन जीलों में सबसे ज़्यादा तापमान होगा वो जिले हैं इसी तरह कल रात की बात करें तो जीन जिलों में सबसे जादा तापमान होगा वो जिले हैं यहां पर रात का अधिक्तम तापमान 28-28 डिगरी तक रहेगा हवा की गरत की बात करें तो कल रेवाडी और जिले में हवा की गरती सामाने के मुकाबले जादा रहेगी तो आईए सबसे पहले वो जिले देखते हैं जहां पर बहुती हलकी छिटकुट वर्सा या फिर सिर्षा अब आईए देखते हैं परसों यानी 15 जुलाई की मौसम की जानकारी परसों दिन के समय जिन जिलों में सबसे ज़्यादा तापमान होगा वो जिले हैं भिवानी, जीन, पंचकुला, सिर्षा, चर्थी दादरी, अंबाला, हतेहाबाद, गुर्गराम, हिसार और जजज़र यहां पर दिन का अधिक्तम तापमान 36 डिगरी तक रहेगा इसी तरह परसों रात की बात करें तो जिन जिलों में सबसे ज़्यादा तापमान होगा वो जिले हैं पंचकुला, अंबाला, हरीदाबाद, हतेहाबाद, गुर्गराम, जजज़र, जीन, करनाल, कुर्छेप, और मेवाद, यहां पर रात का अधिक्तम तापमान 28, 28 डिगर तक रहेगा, हवा की गत्पी बात करें तो परसों हरियाना के लगभग सभी जिलों में हवा की गत्पी सामाने रहेगी, तो आईए सबसे पहले वो जिले देखते हैं जहां पर बहुती हल्की छिट्पुट वर्सा, या फिर सिर्फ बादलों की आवाजाही लगी रह सकती है ये जिले हैं पंचकुला, पानीपर, पलवल, यमुना नगर, सोनीपर, भरीदावार और जजज़र, अब आईए वो जिले देखते हैं जहां पर हल्की अपर हल्की से ज़्यादा वर्सा हो सकती है, ये जिले हैं मेवार और दुर्गराम, तो ये था हमारी दोरा बताए गय को हमें जरूर बताए, आज की खबरों में सरफ इतना ही, मिलते हैं अगली खबर में, जब तक सब्सक्राइब करके जुट जाईए आपके अपने यूट्यूब चैनल पब्लिक रेक्शन टीवी से, और साथ ही कंटे का बेटन जरूर दबा ले तक हमारी यह एक नई वीडि हमें जरूर दियूब